वजंती, निशिता, शुभेंदु सभी लोग आ गए हैं proper. Rahul good evening, thank you Shubh, birthday अच्छा रहा आपकी दुआओं से, और उसकी पार्टी ड्यू रही, पार्टी ड्यू रही विनय, पक्का मैं पार्टी दूंगा पक्का। ईशा, मोनालिसा, प्रीति, अक्षय, चलो जी, देवेंद्र, नीरजा, सब लोग आ गए हो। पार्टी पेंडिंग है, पार्टी मिलेगी आपको। अब और एक बात समझ लो, समझ लो, समझ लो। <laughs> हाँ, चंद्रयान थ्री सक्सेसफुली लॉन्च हो गया है। हाँ, सब बधाई हो आप सभी लोगों को। चलो जी, अब स्टार्ट करें हम लोग क्लास। पिछली क्लास में क्या पढ़ा था सर? ये पढ़ा था हम लोगों ने, मानसी गुड इवनिंग। पिछली क्लास में हमने ये पढ़ा था कि हमें सीए करना है कि बीकॉम करना है। मतलब क्या था, डिसीजन ट्री था और डिसीजन ट्री का एक ही क्वेश्चन था। कोशिश ये है कि सैटरडे तक हमारा कैपिटल बजटिंग पूरी तरह से खत्म हो जाए, और कोशिश नहीं पक्का खत्म ही हो जाएगा, पक्का। अभी भी चार क्लासेस बाकी और चार क्लासेस में आराम से हमारा जो भी बचा हुआ सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा। तो आप संडे की चिंता मत करो। संडे के लिए मैंने आपके लिए टेस्ट डिजाइन करके रखा है, तो आपका संडे में खराब नहीं जाने दूंगा, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। कैपिटल बजटिंग का टेस्ट हो सकता है कि मैं आपका संडे को ले लूं, तो प्लीज़ आप लोग तैयारी रखिए। लैगिंग हो रही है, एक बार मुझे कंफर्म कर लीजिए, ऑडियो वीडियो, ऑडियो वीडियो में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? Kanishk good evening, please confirm audio video ठीक है? ठीक है, ओके। तो अब मैं जो डिस्कस करने जा रहा हूँ ठीक से सुनना। अभी मैं आपके मैसेज नहीं पढ़ूंगा, अब ठीक से सुनना कि मैं क्या बोलने जा रहा हूँ। हम लोगों ने जब कैपिटल बजटिंग स्टार्ट किया था तो पहले बेसिक्स के कुछ क्वेश्चंस किए थे, कुछ एग्जांपल्स किए। ठीक है सर, बेसिक्स के बाद हम लोगों ने क्या किया था, बेसिक्स के बाद हम लोगों ने रिस्क पढ़ा था, जिसमें इन्फ्लेशन पढ़ा, प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच पढ़ा, दो हो गया। इसके अलावा आर ए डी आर और सर्टेनिटी इक्विवेलेंट पढ़ा। अभी पढ़ रहे थे हम अदर टेक्निक्स। अदर टेक्निक्स में हम लोगों ने क्या क्या किया, तो हम लोगों ने एक तो किया डिसीजन ट्री।
ठीक है सर, डिसीजन ट्री किया, उसके अलावा सेंसिटिविटी एनालिसिस किया और क्या किया, सिनेरियो एनालिसिस किया। सिनेरियो एनालिसिस किसी बच्चे ने का कहना था कि सर सिनेरियो एनालिसिस के तो बहुत सारे क्वेश्चन है। भाई साहब वो सिनेरियो के नहीं है, वो किसी और चीज़ के हैं, वो मैं करवाऊंगा। एक टॉपिक जो मुझे करवाना था उसका नाम था सिमुलेशन, वो अभी मैंने रोक दिया हूँ क्योंकि वो क्वेश्चन सिमुलेशन से रिलेटेड है। सबसे पहले आज ऐसा टॉपिक करें जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं है कि एटलीस्ट वो क्वेश्चन करके ख़त्म करे, फिर लास्ट में दो टॉपिक बचे वो आराम से कर लेंगे। सिमुलेशन हम अभी नहीं कर रहे, थोड़ा सा रुक रहा है क्योंकि उसमें मुझे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की ज़रूरत पड़ेगी। तो पहले मैं रिप्लेसमेंट करवाऊंगा और उसके बाद सिमुलेशन करवा दूंगा, काम खत्म हो जाएगा। ठीक है सर, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो पहले हम कर रहे हैं, टॉपिक का नाम डालोगे रिप्लेसमेंट डिसीजन, और ऐसा टॉपिक करवा रहा हूं, ऐसा टॉपिक जो आप मुझे पढ़ा सकते हो, मतलब सर इंटर में ढंग से किया हुआ। तो लिखोगे मैं अभी सिमुलेशन छोड़ रहा हूं, it means पहला था बेसिक्स, दूसरा था रिस्क इन कैपिटल बजटिंग, तीसरा जो था वो था रिप्लेसमेंट, और चौथा था एपीवी। ठीक है सर, थर्ड लिख रहा है, third part number third, part number third, replacement decision. अभी मैं जब क्वेश्चन दूंगा ना तो पहले जवाब आपका ही आएगा। हाँ अंश, मैं जानता हूं। रिप्लेसमेंट डिसीजन, मुझे नहीं पता कि आईसीएआई ने रिप्लेसमेंट डिसीजन वापस क्यों डाला है सीए फाइनल में, और इसको, इस टॉपिक को सीए इंटर से भी नहीं हटाया है। न्यू सी, न्यू स्कीम की बात कर रहा हूं, तो न्यू स्कीम में सीए इंटर में भी रिप्लेसमेंट डिसीजन है और सीए फाइनल में भी रिप्लेसमेंट डिसीजन, और एक आध क्वेश्चन नहीं है, बड़े सारे क्वेश्चंस हैं। ठीक है सर, तो पवन चिंता नहीं करो, मैं साथ में हूँ, हो जाएगा आपके सारा कैपिटल बजटिंग का जितना भी है सब इश्यू खत्म हो जाएगा। धीरे धीरे करेंगे। एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, अब मैं आपके मैसेजेस नहीं पढ़ूँगा, अब जब आप मैं पूछूँगा ना तभी आंसर दोगे। हाँ सर, साथ साथ चलते रहेंगे, मैं पूछते जाऊँगा, आप बताते जाना बस। सर यहाँ कुछ लिखवाओगे क्या? हम हम पहले लिखेंगे कुछ नहीं, क्योंकि लिखना पहले एग्जाम्पल से समझेंगे, फिर लैंग्वेज तो हम खुद बना लेंगे। ठीक है सर। एग्जाम्पल क्या हुआ था, मैं कहाँ खड़ा हूँ? मैं आज यहाँ खड़ा हूँ, ओके ठीक है, और मैं आज यहाँ खड़ा हूँ इस पॉइंट पे। ठीक से समझ रहा बेटे, कॉन्सेप्ट एक बार हो गया ना बाद में, क्योंकि ऐसा भी नहीं है कि रिप्लेसमेंट उतना आसानी से हो जाएगा, ऑप्टिमल रिप्लेसमेंट डिसीजन है। अच्छा सर, और करीब करीब मैं जब यहाँ हूँ तो मैंने मैं आपसे बोल रहा हूँ करीब चार साल पहले, मतलब सर यहाँ मशीनरी खरीदी गई थी दस लाख रुपए, कॉस्ट ऑफ मशीन। ये मेरे साथ साथ नोट करोगे, यही एग्जाम्पल है, मैं कुछ लिखवाने वाला नहीं हूँ कि बहुत एक पैराग्राफ लिखवा दूँगा, कुछ नहीं लिखवा रहा हूँ, यही एग्जाम्पल। सर यहाँ था कॉस्ट ऑफ मशीन, सर कितने की खरीदी गई थी? एक लाख। एक लाख रुपए की मशीनरी खरीदी गई थी। उस समय लाइफ कितनी थी जब खरीदी गई थी? लाइफ थी टेन इयर्स। और सेल्वेज कितना था? सेल्वेज जीरो। और सर डेप्रिसिएशन का मेथड कौन सा था? S L M, straight line method. और अच्छा खासा काम चल रहा था, और कितने साल चले हम लोग, तो मैं बोल रहा हूँ यहाँ से एक साल चले, दो साल हुआ, तीन साल हुआ, और ये आ गए चार साल, और आज हम यहाँ खड़े हैं। तो जब मशीन खरीदी गई थी उस समय लाइफ कितनी थी? सर उस समय लाइफ थी टेन इयर्स। उस समय लाइफ थी टेन इयर्स, एक दो तीन चार, चार साल हो चुके हैं। तो चार साल या डेप्रिसिएशन तो लगा होगा। हाँ, बता सकते हो कि एक लाख रुपए मशीनरी की कॉस्ट थी, हर साल का डेप्रिसिएशन था ten thousand, ten thousand, ten thousand, ten thousand. बता सकते हो कि चार साल बाद बुक वैल्यू, बुक वैल्यू समझ रहे हो ना, डब्ल्यू डी वी क्या बचा होगा?
उद्धव अभी तक कुछ भी नहीं करवाया, बस अभी मैं यही काम करवा रहा हूं। मुझे चाहिए कि एक लाख रुपए की मशीनरी थी, चार साल हो चुके हैं, हर साल डेप्रिसिएशन लगा होगा टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड, तो बिल्कुल सही मशीनरी की बुक वैल्यू रुपीज सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है सर। अब हुआ क्या, अब हुआ क्या सुनो, जब चार साल हो चुके हैं, अब यार अच्छा खासा काम चल रहा है, ऐसा नहीं कि इस मशीन और मशीन को कितने साल यूज कर सकते हैं सर, छह साल और यूज कर सकते हैं, मतलब टोटल मशीनरी की जो लाइफ है वो तो टेन ईयर्स है, यस, तो सर छह साल हम और यूज कर सकते हैं मशीनरी को, यस। अब मेरा क्या है कि यार मैं जब देखा तो अच्छा खासा सर अभी कितना, इससे कितना कमाने वाले हो आने वाले साल में, आने वाले साल में अगर इसी मशीन को यूज करता हूं तो मैं कमाऊंगा C F A T, cash flow after tax सबको समझता है, yes sir, cash flow after tax पहले भी नाम सुना है, अभी भी नाम सुना है। अगर मैं ओल्ड मशीन को अभी भी छह साल चला सकता हूं, अगर चला सकता हूं तो हर साल आएगा, मेरा अनुमान है कि हर साल सर फोर्टी फाइव थाउजेंड पर एनम तो आएगा ही, फोर्टी फाइव थाउजेंड पर एनम। पर मेरे जब मैं मार्केट में गया तो मैंने कहा यार सब बोल रहे कि यार आपकी मशीन तो पुरानी है, ओल्ड है। मैंने कहा क्या है, बोले टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी में दम नहीं है, अब तो न्यू टेक्नोलॉजी की मशीन आ गई है और बड़ी एफिशिएंट मशीन है और उससे बड़े सारे फायदे हैं। मैंने कहा फायदे क्या हैं, बोले फायदे ये है कि यार आपका जो मटेरियल, जो मशीन में मटेरियल लेबर यूज होता है, अब तो न्यू टेक्नोलॉजी की मशीन है, लेबर का पैसा बचेगा, मटेरियल का पैसा बचेगा, और अगर आप न्यू मशीन खरीदते हो, न्यू, तो बोले न्यू मशीन खरीदते हो तो कॉस्ट आ रहा है उसका रुपीस वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है सर। और मैंने कहा कितने साल चलेगी, तो बोले ये भी आपकी छह साल तो चलेगी चलेगी, सिक्स इयर्स। अच्छा मैंने कहा छह साल चलेगी। और मैंने कहा अच्छा एक बात बताओ, जब सिक्स ईयर के बाद मैं बेचूंगा तो बोले पैसा भी तो मिलेगा। सॉरी इसको वन लाख सिक्सटी थाउजेंड कर लेना, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। फ्रैक्शन नहीं लाना चाहता मैं आपके एग्जाम। बोले हाँ वैसे तो फ्रैक्शन आएगा नहीं पर फिर भी। बोले हाँ सेल्विस, और सेल्विस कितना मिलेगा, बोले सेल्विस मिलेगा आपको टेन थाउजेंड।
छह साल बाद। <clears throat> मैंने कहा फायदा क्या है सर न्यू मशीन का? बोले फायदा है, बोले अब भी आप ओल्ड मशीन को यूज करते आने वाले सिक्स ईयर में तो कितना मिलता, फोर्टी फाइव थाउजेंड, लेकिन न्यू मशीन को यूज करोगे तो आपको बोले अब मिलेगा सी एफ ए टी, हर साल कमाओगे seventy two thousand per annum, seventy two thousand per annum. ये तो अभी फायदा दिख रहा है। मैंने कहा अच्छा, तो मैंने कहा आप ये कहना चाहते हो कि मैं ओल्ड को भी चलाऊं और न्यू मशीन को भी चलाऊं? बोले नहीं सर नहीं, आप ओल्ड मशीन को आज बेच देना, करोगे क्या रखकर? मैंने कहा हाँ। कितने की बिक जाएगी, क्या लग रहा है? तो उन्होंने कहा कि अगर आप ओल्ड मशीन को आज बेचते हो, ओल्ड मशीन को, तो बोले उसकी मार्केट वैल्यू है, market value of old machine, बोले वो बिक जाएगी आपकी सिक्सटी थ्री थाउजेंड की। अच्छा, लेकिन अगर आप ओल्ड मशीन को यूज करते हो तो आज से छह साल बाद कुछ नहीं मिलने वाला, जीरो, नो डाउट वो चल नहीं रही, ऐसा नहीं चलेगी फोर्टी फाइव थाउजेंड पर एनम। और सर टैक्स का रेट भी बता ही दो, टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट, ठीक है सर, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल है टेन परसेंट पर एनम, मेरे ख्याल से कॉस्ट ऑफ कैपिटल समझते हैं। तो अब मुझे आप ये डिसाइड करके बताना कि मुझे ओल्ड मशीन को बेचकर या फिर ओल्ड मशीन को रिप्लेस करके न्यू मशीन खरीदनी चाहिए कि नहीं खरीदनी। तो क्वेश्चन क्या बना? क्वेश्चन ये बना, whether old machine should be replaced और not. Old machine should be replaced और नॉट। हाँ जी, अ, क्योंकि यार ऐसा है कि प्रेजेंटेशन ना, अब सुनो यार दिक्कत क्या है।
सीए इंटर सब पास है। हाँ सर, अगर सीए इंटर सब पास है तो ये क्वेश्चन बनना है, सभी से बनना है, मैं जानता हूँ। और मेरा आपकी परीक्षा लेने का ऐसा कोई दिल नहीं है और ना तो मैं आपसे बनवाने वाला हूँ, क्वेश्चन तो मैं ही बनाऊँगा। प्रॉब्लम ये है कि यार हर एक का प्रेजेंटेशन अब अलग-अलग होगा। हाँ, मेरे पास तो अलग-अलग टीचर से पहले से पढ़े हुए स्टूडेंट्स आए हैं, तो हो सकता है प्रेजेंटेशन अलग-अलग हो। अल्टीमेटली एनपीवी तो सबका एक जैसा निकलेगा, पर मैं चाहता हूँ यार हम सब लोगों का प्रेजेंटेशन एक जैसा हो। और कोशिश ये क्या रहे, कोशिश ये रहे कि सर एक पर्टिकुलर हमको फॉर्मेट मिल जाए और उस फॉर्मेट से हम एनपीवी कैलकुलेट करें, हमारा काम खत्म हो जाएगा। और कोशिश ये रहेगी कि जो आईसीएआई का प्रेजेंटेशन है लगभग उनके प्रेजेंटेशन जैसा हमारा प्रेजेंटेशन, लगभग पूरी तरह से तो हम फॉलो नहीं कर सकते पर लगभग, क्योंकि आईसीएआई जो सॉल्व करता है वैसे भी हमको समझ में नहीं आता क्या किया है करके, इतना भी गंदा नहीं करेंगे, ठीक ठाक करेंगे। तो प्रेजेंटेशन अलग-अलग हो सकते हैं सबके, पर मैं जो प्रेजेंटेशन करवा रहा हूँ वो भी कोई गलत नहीं है और मैं उसी को फॉलो करूँगा। तो कोशिश करना कि मेरे जैसे। चलो जी स्टार्ट करें हम लोग। यस, हमें क्या निकालना है, एनपीवी। तो लिखोगे कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी। देखो टारगेट क्या रहेगा, टारगेट क्या रहेगा पहले मैं डिस्कस कर रहा हूँ और फिर सोचेंगे कैसे बनाना है। मैं आपसे पूछूँगा पहले, जो बच्चे बनाना स्टार्ट भी कर दिए होंगे, मैं जानता हूँ जवाब कुछ आ नहीं रहा आप लोगों से, तो आपने बनाना स्टार्ट कर दिया। जरा सुनो तो एक बार। हाँ जी, अब, अब हाँ, अब ठीक लगा वैजयंती। अब मेरी बात सुनो। अगर मैं, अगर मैं आज ही न्यू मशीन खरीदता हूं, अगर न्यू खरीदता हूं तो ओल्ड मशीन को तो बेच दूँगा। हाँ सर, तो ओल्ड मशीन को बेचूँगा और न्यू खरीदूँगा तो मेरे जेब से एक्स्ट्रा कितना पैसा जाएगा, निकल सकता है कि उसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, एक्स्ट्रा को इंक्रीमेंटल। हाँ, तो मैं आपसे बोल रहा हूं कि अगर मैं आज ही न्यू मशीन खरीदता हूं तो ओल्ड मशीन को बेच दूँगा, तो बेचने पे आज मेरे पास से एक्स्ट्रा कितना पैसा लगेगा, एक्स्ट्रा कितना पैसा लगेगा, मुझे बस इतना बता दो। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन छोड़ दो, प्रेजेंटेशन एमसीक्यू से बताओ कितना एक्स्ट्रा पैसा लगेगा। इंक्रीमेंटल कैश आउटफ्लो बताइए, इंक्रीमेंटल कैश आउटफ्लो। चंद्रकांत का आंसर है एक लाख, शुभ का भी आंसर है एक लाख। नाइन्टी सेवन के। मुझे एक मिनट का टाइम चाहिए, एक मिनट, आप जब तक कैलकुलेट।
अमित 96 197,000, हे भगवान, एक लाख, वाओ, आपसे उम्मीद थी एक लाख रुपए। चलो देखे, हाँ सर, आज कितना याद रखना, काश कोई गहराई से समझ रहा हो तो मैंने टैक्स रेट टाइम पास करने के लिए नहीं दिया है, टैक्स रेट मैं टाइम पास करने के लिए नहीं दिया हूँ। सर सोचे क्या, थोड़े रफली कैलकुलेट करें। आज हम न्यू मशीन खरीदेंगे तो कितने की? सर वन लाख सिक्सटी थाउजेंड की, ये पैसा जाएगा, ठीक है सर। ओल्ड मशीन बेचोगे तो कितने की बिकेगी? सर सिक्सटी थ्री थाउजेंड की। और मैं खुशी का ठिकाना नहीं, इधर लिखूं किधर लिखूं, इधर लिखता हूं, सिक्सटी थ्री थाउजेंड आएगा। मैं बहुत खुश हूं कि सिक्सटी थ्री थाउजेंड आएगा। कैसे आएगा सिक्सटी थ्री थाउजेंड? जैसे ही बेचा मशीन, इनकम टैक्स वाला आ गया, बोले क्यों खुश हो? मैंने कहा मेरे पास पैसा आया सर। बोले आहा, आप टैक्स देना पड़ेगा। मैं कितना टैक्स? बोले देखो मशीन थी की बुक वैल्यू कितनी थी? बोले सिक्सटी थाउजेंड। और आपने बेचा कितने में? बोले सिक्सटी थ्री थाउजेंड। तो बोले उस हिसाब से आपको तीन हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया सर, थ्री थाउजेंड का। अच्छा सर, ब्लॉक ऑफ एसेट वाला कॉन्सेप्ट अगर बोलेगा नहीं सेम ब्लॉक है तो हम कुछ नहीं करेंगे। ब्लॉक ऑफ एसेट्स पे मैं नहीं आ रहा हूं, मैं नॉर्मल क्वेश्चन कर रहा हूं। सर तीन हजार का टैक्स निकालो, तीन हजार का टैक्स थर्टी परसेंट तो नाइन हंड्रेड टैक्स आ गया। तो सिक्सटी कैपिटल गेन टैक्स बोलते इसको, कुछ नाम capital gain tax, capital gain कभी सुना है क्या नाम? हाँ सर। तो नाइन हंड्रेड टैक्स आ गया, तो इसमें से नाइन हंड्रेड माइनस कर देंगे हम, तो बोलो कितना आया बेचने पर नेट? सर नेट बेचने पे आया सिक्सटी टू वन हंड्रेड, तो यहां से माइनस होगा सिक्सटी टू वन हंड्रेड, तो one lakh sixty thousand minus sixty two one hundred, तो आ गया फाइनल आंसर नाइन्टी सेवन नाइन हंड्रेड। नाइन्टी सेवन नाइन हंड्रेड सही है। अक्षय किशन नाइन्टी सेवन नाइन हंड्रेड, ठीक है जी। तो इसको मालूम है क्या बोला जाता है सर? इसको बोला जाता है इंक्रीमेंटल कैश आउटफ्लो, ठीक है।
अब आगे समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। एक्स्ट्रा जाएगा, एक्स्ट्रा आएगा भी तो। हाँ सर कितना आएगा? सर अगर हम ओल्ड मशीन को यूज करते तो ओल्ड मशीन को यूज करते तो सी एफ ए टी आता 72,000, और न्यू मशीन ओल्ड मशीन को यूज करते तो सी एफ ए टी आता 45,000। हाँ सर, पर न्यू से सी एफ ए टी आएगा 72,000। तो बताओ हमको कितने का फायदा हर साल का? सर 72,000 माइनस 45,000, 27,000 का प्रॉफिट है। दिख रहा है ना यार? हाँ सर, कितने का गेन? 27,000। इस 27,000 का नाम क्या रखे? नामकरण तो करना पड़ेगा ना यार, नामकरण। 27 के निशिता सही है, नाम क्या रखे आखिर? इसका नाम होगा इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी। अच्छा sir, incremental C F A T, incremental C F A T. हाँ जी, हम जो भी काम करेंगे इंक्रीमेंटल अप्रोच से ही करेंगे, रिप्लेसमेंट डिसीजन में। ठीक है सर। अच्छा एक बात और लिखवा रहा हूं मैं, प्लीज आप लिख लीजिए क्वेश्चन में। Salvage value of old machine 2000 लिखवा दिया क्वेश्चन। अब मुझसे पहले तो क्वेश्चन मेरे बनाए बिना क्वेश्चन चेंज आप बना नहीं सकते, ठीक है सर। टोटल अप्रोच से क्यों नहीं करेंगे? टोटल अप्रोच से आईसीएआई किसी भी क्वेश्चन को नहीं करता है, जहां तक फाइनल की मैं बात कर रहा हूँ। सी इंटर तो मैं पढ़ाता नहीं हूँ, बहुत ज्यादा मुझे आइडिया नहीं है। फाइनल में पहले भी कैपिटल बजटिंग था, अभी भी कैपिटल बजटिंग वापस आ गया है। इंक्रीमेंटल अप्रोच से ही क्वेश्चन होगी, टाइम भी कम लगता है और जल्दी हो जाता है। हाँ क्वेश्चन मैंने चेंज किया हूँ, क्वेश्चन मैंने चेंज किया हूँ, मैंने यहां लिख दिया हूं salvage value of old machine. Sir यहां जीरो था, हो जाने दो सर, डेप्रिसिएशन में कोई चेंज नहीं है, जैसे कि वैसा चल रहा, बस मैंने नाम लिख दिया है salvage value of old machine. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि ओल्ड मशीन को आज से कितना साल बचा है? 6 साल बचा हुआ। अगर 6 चलाएंगे और 6 साल बाद बेचेंगे तो 2000 की बिक जाएगी। डन, ठीक है। चलो क्वेश्चन बना रहे हैं हम लोग, और हम क्या निकालने की कोशिश करेंगे? Calculation of NPV.
आप चाहो तो अपने प्रेजेंटेशन से भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं प्रॉपर प्रेजेंटेशन से करवाऊंगा। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। हाँ रोहन, आप पैसा समझ लीजिए, पर कर सकते हो टोटल अप्रोच से भी, उससे भी करवा दूंगा, पर वही है कि इंक्रीमेंटल अप्रोच ही फॉलो करता है। अमाउंट प्रेजेंट वैल्यू। अगर यही क्वेश्चन आपको आठ नंबर का आता है, सच्चाई आप जानते हो एक लाइन में क्वेश्चन होने वाला। हाँ सर, सच्चाई तो हमको मालूम है, क्वेश्चन एक लाइन में भी हो सकता है, क्योंकि यार बड़े स्मार्ट बच्चे हैं मेरे पास, पर क्वेश्चन के इंसल्ट तो नहीं करेंगे, कम से कम आठ नंबर का आया तो उस तरह से सॉल्व करेंगे, आराम से करेंगे, बहुत ज़्यादा जल्दी नहीं। और प्लीज़ आपको ऐसा लगता ज़रूर होगा कि यार चलो ठीक है ना यार, अ, फर्क क्या पड़ता है, एक काम करते हैं हम कुछ भी, अ, एक लाइन में कैलकुलेटर चला लेते हैं, आंसर ले आएंगे। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में ठीक है, थोड़ा सा हमको प्रेजेंटेशन ठीक ठाक करना पड़ेगा, बस मेरा काम वही तो है यार, बाकी तो, अ, रिप्लेसमेंट आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले आएगा incremental cash outflows. Cost of new machine, कब पैसा लग रहा है? आज, और आज प्रेजेंट वैल्यू वन का वन ही होगा। सर पैसा कितना लग रहा है? One lakh sixty thousand, one lakh sixty thousand. ठीक है सर, और आज ही हम क्या करने वाले हैं सर? आज ही हम सेल कर रहे हैं, सेल ऑफ ओल्ड मशीन।
Net of tax zero one, बोलो कितना आया था ये और कैसे आया था? इंपॉर्टेंट ये नहीं कितना आया था, वो तो आपको पता है, आप लिख दोगे। आया कैसे था ये आपको दिखाना होगा यार। मालूम है स्टेप, स्टेप मार्किंग है, आप भी समझ रहे हो कि यार एक एक स्टेप का नंबर दे रहा है, लिखने में क्या जा रहा है, जो चीज आती है हम वो लिखना नहीं चाहते, प्रॉब्लम यही है। और जो नहीं आता वो वैसे लिखने का दिल नहीं करता। प्लीज जो आता है कम से कम वो तो लिखो यार। सर मतलब, मतलब मैं तो भाई, मैं तो ये मान के चल रहा हूँ कि मैं पहली बार कैपिटल बजटिंग पढ़ रहा हूँ। हाँ टर्मिनल वैल्यू बोल सकते हो बिल्कुल, market value minus terminal value. Working note number one मैं बना रहा हूँ, मैं तो बनाऊँगा, मैं पहली बार जिंदगी में कैपिटल बजटिंग पढ़ रहा हूँ, मान के चल रहा हूँ, ठीक है सर। तो working note number one, sale of old machine, net of tax लिख देना पक्के। Sixty three thousand, book value sir rupees sixty thousand. तो बताओ क्या आ गया यहाँ sir, capital gain rupees three thousand, उस पर टैक्स थर्टी परसेंट नाइन हंड्रेड, थ्री थाउजेंड माइनस नाइन हंड्रेड मत कर देना सर। और भी प्रेजेंटेशन के तरीके हैं, तरीके हैं बहुत सारे हैं, मैंने कहा ना मैं ऐसे ही कर रहा हूँ। ये हो गया वन और नाइन हंड्रेड हो गया टू, मुझे तो टैक्स माइनस करना है, यस। तो ये नेट कंसिडरेशन या sales consideration net of tax भी बोल सकते हैं।
Sixty two one hundred, one minus two. मुझे आपको नॉलेज देने से ज़्यादा मुझे आपको पास करवाना है, बस। सिक्सटी टू वन हंड्रेड हो गया होगा मेरे ख्याल से, इसमें तो कुछ बात है नहीं है, ये तो आपसे यूँ निकल गया होगा चुटकियों में। और सर यहाँ क्या जाएगा, यहाँ जाएगा सिक्सटी टू वन हंड्रेड, बस ये मेरा आ गया इंक्रीमेंटल कैश आउटफ्लो। बहुत प्यार से क्वेश्चन बना रहा हूँ, सजा सजा के बना रहा हूँ, मुझे नंबर चाहिए। तो one lakh sixty, one lakh sixty thousand minus sixty two one hundred, तो सर ये आ गया नाइन्टी सेवन नाइन हंड्रेड, ठीक है। This is total of A. फिर आगे काम कर रहे हैं बी, हाँ ईशा चंद्रकांत नाइन्टी सेवन नाइन हंड्रेड, आगे चल रहा है। Incremental cash inflows, incremental C F A T, तो सर सी एफ ए टी का मतलब यार seventy two thousand minus forty five thousand, yes, मतलब sir C F A T of new machine minus C F A T of old machine, yes. तो सेवेंटी टू माइनस फोर्टी फाइव, तो seventy two thousand minus forty five thousand, तो सर ये आ गया ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। हाँ वैजंती सही है। फैक्टर कहाँ से कहाँ तक लिखना है, फोर टू टेन। हाँ जवाब दे दो, मैं देखना चाहता हूँ सी ए इंटर सही में पास हो ना। फैक्टर, फैक्टर कहाँ से कहाँ तक लिखना है, फोर से स्टार्ट करेंगे कि फिर फाइव से स्टार्ट करेंगे, फोर से कि फाइव से? निशिता का आंसर है फोर टू टेन या फाइव टू टेन।
मतलब निशिता आप समझ नहीं पा रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ, सुनोगे ध्यान से। मेरा क्वेश्चन है कि मुझे four year, five year, six year, seven year, Monalisa, Uddhav, Neeraj, Akshay, सभी का आंसर है फाइव टू टेन। तो मुझे पर्सनली ऐसा लग-, लगता है कि मैं जो पूछने जा रहा हूँ, निशिता का भी आंसर सिक्स आया, फोर ईयर एंडेड अक्षय का भी, तो मैं जो पूछना चाहता हूँ मुझे आप समझ नहीं पा रहे हैं मैं क्या पूछना चाह रहा हूँ। कोई बात नहीं सर, क्वेश्चन पे आ जाते हैं। मैं जो पूछना चाह रहा हूँ आप समझ ही नहीं पा रहे हैं। मुझे एक काम करो ना यार, छोड़ो ये बात, मैं कह रहा हूँ चलो फैक्टर बता दो यार, फैक्टर चाहिए, फैक्टर रेट क्या है टेन परसेंट का फैक्टर बता दीजिए, दैट्स इट. अब मैं, मुझे ईयर मत बताइए, मुझे फैक्टर निकाल कर बता दो। चलो ठीक है, चैलेंज है, चलो फैक्टर ही निकाल कर बता दो। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर्स मिलाकर हर साल का बराबर बराबर है ना, ट्वेंटी सेवन तो एन्युटी फैक्टर लगेगा, मुझे एन्युटी फैक्टर चाहिए। एक आंसर आ रहा four point three five five, four point three five five three, Shubhanshu का है two point nine seven five. हे भगवान, मेरे ख्याल से छह साल, ठीक है अब सही है। मुझे बताओ यहाँ लिखा, यहाँ कुछ लिखना पड़ेगा ना, ईयर, ईयर क्या लिखूं मुझे ये बताइए, ईयर क्या लिखा जाए, ईयर ऐसा लिख दूं one two six, answer two point nine seven five. क्या मैं यहाँ वन टू सिक्स लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? मोनालिसा, निशांत कह रहा हाँ सर आप वन टू सिक्स लिखिए। अंश का भी कहना वन टू सिक्स, निशिता कह रही है five to ten, Shubhanshu five to ten. हे भगवान, हे भगवान, सुनो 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 बच्चों, सब भूल जाओ, सब, सब भूल जाओ, सब भूल जाओ। आज कहाँ है ये, आज है कि ये आज है? सर आज ये है, मैं यहां खड़ा हूं फोर्थ ईयर में। अच्छा सर, और ये चार साल जा चुके हैं, जा चुके हैं, इनकी तो बात ही नहीं करेंगे। आने वाले हैं छह साल। अच्छा, और ये एक दो तीन चार, मैं यहां खड़ा हूं बेटे, मैं यहां के हिसाब से सोचूंगा, जो बीत गया है वो मेरे काम का नहीं है।
हाँ वन टू सिक्स, मैं यही तो कहना चाह रहा था, वन टू सिक्स बिल्कुल सही। One divide one point one zero, एक दो तीन चार पाँच छः G T four point three five five, four point three five five. तीन ही डिजिट ले रहे हैं हम लोग, इंस्टीट्यूट भी तीन ही ले रहा है, न्यू सिलेबस में तो तीन ही लिया यार, पूरी बुक में तीन ले रखा है। ठीक है, तो twenty seven thousand into four point three five five, answer आ गया ये one one seven five eight five. Sir discount तो फिफ्थ ईयर एंड, आप यहाँ का प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकाल रहे हो। अगर मैं इसको फिफ्थ ईयर के फैक्टर से मल्टीप्लाई करता हूँ, फिफ्थ ईयर के फैक्टर से, तो वो यहाँ का प्रेजेंट वैल्यू निकल जाएगा सीधा। यहाँ मुझे यहाँ नहीं पहुँचना सर, मुझे यहाँ पहुँचना, ये है, ये है जीरो। ठीक है, तो यहाँ तो मुझे फर्स्ट ईयर के फैक्टर से मल्टीप्लाई करूँगा तभी तो यहाँ पहुंचूँगा। ठीक है सर, समझ गए समझ गए समझ गए। Vaijayanti one one seven five eight five, हाँ जी चंद्रकांत सभी का सही है सर, मजा आ गया, बचपन याद आ रहा सर हमको। यस, आगे और कुछ आएगा क्या, बस इतना बता दो। हाँ सर, और क्या आएगा सर? इंक्रीमेंटल टर्मिनल वैल्यू बोलते हैं उसको, इंक्रीमेंटल टर्मिनल वैल्यू है, इंक्रीमेंटल सैल्वेज वैल्यू बोल दो, कोई समस्या नहीं। कौन से ईयर के एंड में? सिक्स्थ ईयर। एट कैसे आएगा? सिक्स्थ ईयर का एंड, हाँ सिक्स्थ ईयर के एंड में आएगा, बिल्कुल सही। सवाल है कितना आएगा, फैक्टर तो मैं लिख ही लेता हूँ जब तक। एक दो एक दो तीन चार पाँच। नीरज पॉइंट फाइव सिक्स फोर, हाँ वो मैंने सही लिखा है। मेरा जवाब मुझे देने की जरूरत नहीं है, मेरा क्वेश्चन सुनो, ये तो मैंने बताया है। विनय, निशिता, प्रशांत, हाँ प्रशांत का कहना सर आठ हजार, एट थाउजेंड आएगा। कैसे आएगा भाई एट थाउजेंड? देखे क्या सर, ये मशीन टेन थाउजेंड की और ये मशीन कहाँ गया भाई, मैंने कहाँ लिखा था टू थाउजेंड की, ten thousand minus two thousand.
तो यहाँ कितना जाएगा? Eight thousand. Four five one two. Pawan का कहना है कि सर सिक्स ईयर का फैक्टर क्यों आया सिक्स ईयर का? क्योंकि सर जो मशीन बेचोगे ना आप वो यहाँ है एक दो, क्योंकि दस साल लाइफ थी ना टोटल। इसकी न्यू मशीन जो है, न्यू मशीन वो तो यार छह साल ही तो लाइफ है, तो सिक्स ईयर में बेचोगे, सिक्स ईयर में, तो सिक्स ईयर का फैक्टर लेना पड़ेगा हमको। ठीक है, टोटल करते हैं, ज़्यादा इस पर टाइम पास नहीं करेंगे हम लोग, टोटल मार रहे हैं, फिर मैं बात करूंगा, ऐसा नहीं कि मैं बातें ख़त्म कर रहा हूँ। One one seven five eight one one seven five eight five plus four five one two कितना आ गया? One two two, one two two zero nine seven. ये आ गया टोटल ऑफ बी। इसको हम लिख सकते हैं टोटल ऑफ बी, और इसको मैं क्लोज कर रहा था पर अभी नहीं कर रहा हूँ। एनपीवी भी नहीं लिख देते, एनपीवी कैसे आएगा? बी माइनस ए, तो वन टू टू एनपीवी बोलो minus nine seven nine double zero, NPV आ गया two four one nine, two four one nine seven. क्या हमें प्रोजेक्ट मशीन रिप्लेस कर देना चाहिए? तो आंसर आएगा yes, machine should be replaced.
ठीक है, सिंपल है और सिंपल ही है, आप चीज़ों को सिंपल समझोगे सिंपल है। और एस एफ एम बहुत सिंपल सब्जेक्ट है, आप टेंशन मत लीजिए, एक आध बार प्रैक्टिस होगी, एक बार टेस्ट होगा, हो जाएगा। चंद्रकांत मुश्किल नहीं आएगी यार, इजी है, हर चीज़ इजी है। CA FINAL का हम मुश्किल बना देते हैं, बस इतना है। इस बाकी का तो नहीं मालूम, एस एफ एम हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। अब समस्या सुनो, सीए इंटर में कुछ बच्चों का क्या कहना था, मुझे जवाब देना क्या कहना था। सुनो इस क्वेश्चन, स्पेशली इस क्वेश्चन में मैंने उनसे पूछा था कि यार ये सर ये क्या है सिक्सटी टू वन हंड्रेड, मुझे जवाब चाहिए आप लोगों से। हाँ जी, अब अभी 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 सुनो मेरी बात, मेरा क्वेश्चन पहले, मेरा क्वेश्चन मैं आपसे बात करूँगा मई ट्वेंटी थ्री का को-, क्या क्वेश्चन था, पर अभी पहले मेरी बात सुनोगे। मैं आपसे ये कह रहा हूँ, मुझे सीए इंटर के बच्चों ने क्या क्वेश्चन किया था, और बेसिकली बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन था, मेरे ख्याल से डाउट आना नहीं चाहिए। मैं आपसे भी पूछ लेता हूँ, शायद आपके भी मन में ये बात एग्जाम के समय आ जाए। उनका ये कहना था सर हमने न्यू मशीन खरीदा आज, मैंने कहा ठीक है। बोले हमने ओल्ड मशीन बेचा कब, मैंने कहा आज। बोले कितने का, मैंने कहा जितने का भी बेचा, ये मैंने ओल्ड मशीन को बेच दिया। बोले ओल्ड मशीन को बेच दिया, बोले हाँ। बोले ये क्या चीज है, मैंने कहा मैं अगर ओल्ड मशीन को छठवें साल में बेचूँगा तो कितना मिलेगा, सिक्स ईयर में बेचूँगा। तो उनका ये कहना है सर ओल्ड मशीन को आप दो दो बार बेच रहे हो, मतलब यहाँ भी बेच दिया और यहाँ भी बेच रहे हो, ऐसे कैसे हो सकता है, मशीन तो ओल्ड एक ही है, जब आपने यहाँ बेच दिया तो यहाँ दोबारा कैसे बेच सकते हो। ऐसी कोई समस्या तो आपके साथ नहीं है ना? यस या नो में आंसर दे दो, दैट्स इट। आपको तो ऐसा नहीं लग रहा है ना कि ओल्ड मशीन को हमने सर दो दो बार बेच दिया? बाकी क्वेश्चन में कोई समस्या नहीं है, क्वेश्चन सही है। ऐसा तो नहीं है कि आपको ऐसा लग रहा है कि ओल्ड मशीन को दो दो बार बेचा जा रहा है। थैंक गॉड। हाँ सर, उन बच्चों को छोड़ो, सीए इंटर हमारा हो चुका है, हमको मालूम है कि ओल्ड मशीन को दो बार नहीं एक ही बार बेचा जा रहा है। चलो जी, हाँ, salvage value foregone minus two क्यों हुआ? अब हाँ, माइनस टू इसलिए माइनस हुआ, ये माइनस टू थाउजेंड क्यों हुआ, उसकी वजह है कि अगर हम सोच रहे हैं, अगर हम ओल्ड मशीन ही चलाते और सिक्स्थ ईयर में बेचते तो कितने की बिकती। मतलब सर ये सपना है, हाँ ये सपना, हम सपना देख रहे हैं कि अगर ऐसा होता तो क्या होता, इसलिए मैंने टू थाउजेंड माइनस किया कि अगर हम न्यू मशीन चलाते तो क्या होता, अगर हम ओल्ड चलाते तो क्या होता। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। चलो भाई क्वेश्चन बना रहे हैं हम लोग हमारे स्टडी मटेरियल के, आ जाइए जल्दी से जल्दी। सर थोड़ा बहुत लिखवाएँगे कि इसमें लिखने वाली कुछ बात ही नहीं है, मैं ये लिखवाऊँगा कहानी कि यार ओल्ड में, और इसका थियोरी वैसे भी नहीं आता है। हाँ तो मैं लिखवा सकता हूँ कि रिप्लेसमेंट डिसीजन में हमें रिप्लेस डिसाइड करना पड़ता है, उन सब चीज़ों का सेंस नहीं है, इसमें लिखवाने वाली कोई बात। Question number eleven, page number seventeen. Question number eleven, ये आपके स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है, study mat. Sir old machine का वैल्यू जीरो, तब आंसर क्या होगा, उससे रिलेटेड प्रशांत क्वेश्चन है हमारे पास, हम करने वाले हैं, शायद इसी क्वेश्चन में मिल जाएगा, इसके आने वाले क्वेश्चन में मिल जाएगा। ठीक है, पढ़ रहे क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को बनाना है। सर ये आईसीएआई के न्यू स्टडी मटेरियल में इलस्ट्रेशन नंबर कौन सा है, ट्वेल्व है। हाँ बिल्कुल, इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेल्व है एएफएम मॉड्यूल का। ठीक है, ठीक है सर, बनाते क्वेश्चन, देखते क्या है। कंपनी का नाम है Rubik's Cube, decided to replace the existing computer system of their organisation. ठीक है, ओरिजिनल कॉस्ट वाज शब्द लिखा तो मेरे ख्याल से आप सब समझदार हो। ठीक है सर, मतलब सर जब खरीदा था तब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की, हाँ, और कब खरीदा था ये, पांच साल पहले, फाइव इयर्स अगो। और आज बेचोगे तो आप बर्बाद हो चुके हो। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की खरीदा था पांच साल पहले, आज कितने की बिकेगी, आज बिकेगी सर फाइव थाउजेंड की। कुछ बच्चे जल्दी जल्दी में मैं बोलता हूँ बताओ प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस, तो कुछ बच्चे sir twenty five thousand, five thousand minus twenty five thousand करते, कुछ बच्चे, आपकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं। डेप्रिसिएशन ऑफ ओल्ड मशीन जो है, डेप्रिसिएशन चार्ज किया जा रहा था, टोटल दस साल लाइफ थी और सेलेज वैल्यू नील थी, मतलब एसएलएम मेथड से चार्ज किया जा रहा था।
चलो अभी भी इसका कितना ईयर्स बाकी है, फाइव ईयर्स बाकी है। अब हम न्यू सिस्टम खरीदने का सोच रहे हैं और न्यू सिस्टम जो है वो पाँच साल है, present cost of new system है फिफ्टी थाउजेंड, मतलब cost of new machine, new machine आ रही है फिफ्टी थाउजेंड का। सेल्वेज वैल्यू अगर हम न्यू मशीन को बेचोगे तो कितने की बिकेगी, वन थाउजेंड की, और इसकी भी लाइफ कितनी साल है, five years. Estimated cost saving with new system five thousand per year, मतलब फायदा, प्रॉफिट, कॉस्ट सेविंग से लिखा हुआ है, ठीक है सर। तो यार हर साल हमारा सेविंग्स होगा। सर कॉस्ट सेविंग्स का मतलब मैंने कहा ना मटेरियल, लेबर वगैरह इन सब का कॉस्ट सेविंग होगा, और कितना सेविंग्स हो जाएगा, बोले फाइव थाउजेंड का ये सेविंग्स हो, कॉस्ट बचेगा। इसके अलावा सेल्स भी बढ़ जाएगा, और सेल्स कितने से बढ़ेगा, ten percent per year based on the original total sales. मतलब सर सेल्स भी बढ़ जाएगा, और सेल्स कितने से बढ़ जाएगा सर, सेल्स बढ़ जाएगा हमारा टेन थाउजेंड। सेल्स बढ़ रहा है टेन थाउजेंड से, ये एक फायदा है, और सेविंग्स हो रही है कॉस्ट में हर साल फाइव थाउजेंड की, ये भी एक फायदा। टोटल मिलाकर फिफ्टीन थाउजेंड का प्रॉफिट है, ठीक है। लेकिन याद रखना ये सी एफ ए टी नहीं है, ये प्रॉफिट है सर, बेनिफिट है। बेनिफिट मतलब इसमें से क्या माइनस, डेप्रिसिएशन माइनस नहीं हुआ है, इसमें से हमारा टैक्स माइनस नहीं हुआ, तो वो सब सु-, अब सी एफ ए टी आपको निकालना पड़ेगा, इंक्रीमेंटल निकाल लेंगे सर। और ओरिजिनल से the follow straight line method of depreciation, cost of capital दस परसेंट यूज करना है, और टैक्स का रेट कितना लेना है, थर्टी परसेंट। मैं जानता हूँ ऑफिस में आप बिजी हो, मुझे जो लगेगा मैं आपको होमवर्क दे दूंगा, आप टेंशन मत लीजिए। सर एक्सपेंसेस सारे खर्चे सारे माइनस हो गए, यस। पहला काम क्या किया जाए, पहला काम एक काम करते ना यार, टेबल बनाएं क्या, वर्क नहीं सर पहले वर्किंग नोट बना लेते यार, वो टेबल बनाएंगे फिर वर्किंग नोट तो हमको पता नहीं लगता कि जगह कितना लगने वाला है, कॉपी हमारी खराब होती है। चलो ठीक है, जैसे आप बोलो। तो पहले क्या करने जा रहा है, वर्किंग नोट नंबर वन। पहला टारगेट, दो चीजों की जरूरत है। एक तो पहला सुनो, अगर मैं कहूं कि हमें किन किन चीजों की जरूरत है यार, देखते तो ना यार एक बार। एक तो मुझे इसका वर्किंग नोट चाहिए, सेल ओल्ड मशीन को बेचने से कितना पैसा आएगा, एक तो इसकी जरूरत है, ठीक है। सर दूसरा चाहिए मुझे इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी, दो, और सर तीसरा चाहिए इंक्रीमेंटल टर्मिनल वैल्यू, तीन।
कोई बात नहीं, मुझे थोड़ा टाइम दीजिए, मैं इसको ठीक कर लूँ। अभी ठीक है, ठीक है, डन। हाँ अब ठीक है, थैंक गॉड, थैंक गॉड। ठीक, पूरा फ्लो टूट रहा था हमारा। चलो हाँ, अब मैं क्या बोल रहा हूँ, अब सुनोगे। मुझे तीन चीज़ों की ज़रूरत है। एक, ओल्ड मशीन को बेचने पर टैक्स काटने के बाद कितना पैसा मिलेगा, working note number one. Incremental CFAT working note number two, और incremental terminal value working note number three. ठीक है, रीस्टार्ट कर रहा हूं मैं। सही है ना? चलो ठीक, अब मैं कुछ बोल नहीं रहा हूं, अब मैं क्वेश्चन बना रहा हूं। Working note number one, sale of old machine, sales consideration. Sir old machine को बेचोगे तो current market value of old machine कितने की बिकेगी? फाइव थाउजेंड। ठीक है, माइनस।
Book value of old machine कैसे निकाला जाए सर? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है कॉस्ट और उसमें से टोटल फाइव इयर्स का डेप्रिसिएशन माइनस कर लेंगे, यहीं कर ले कि सर यस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में से माइनस करेंगे फाइव हंड्रेड एंड फाइव, तो सर ये आ गया ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है, तो सर अब तो हमको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, यस, और लॉस लिखना पड़ेगा। कैपिटल लॉस सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और कैपिटल लॉस पे क्या होगा, टैक्स सेविंग्स थर्टी परसेंट, टू टू फाइव जीरो। हाँ, अब टैक्स सेविंग्स होगी, और टैक्स सेविंग्स कैसे होगी कोई समझा सकता है कि मुझे? ईशा सही है, बाईस पचास टैक्स सेविंग होगी, two two five zero tax savings होगी। टैक्स सेविंग्स होगी मतलब मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, ये टैक्स सेविंग्स होगी मतलब सर टैक्स सेविंग्स होगी मतलब क्या होगा? मतलब सर इनकम टैक्स वाला हमें, जैसे हम सर गेन होता तो इनकम टैक्स वाला हमसे टैक्स ले जाता और हमको लॉस हो रहा है। हाँ, चंद्रकांत का कहना, कहना कि बाकी एक्सपेंसेस कम हो जाएगा बिकॉज ऑफ दिस, लॉस कम होगा। ये कैपिटल लॉस है सेट ऑफ, क्या हम कैपिटल लॉस का जो सेट ऑफ है वो नॉर्मल इनकम से कर सकते कि सर बिजनेस के प्रॉफिट से कर सकते, नॉर्मल टैक्स? समझदार हो, समझदार हो, सब, सब की सब टैक्स में एक्सपर्ट है भाई, सब की सब टैक्स में एक्सपर्ट। ओके ओके, गलती हो गई, गलती से पूछ लिया था मैं आपसे। तो सर ये पाँच हजार रुपये ये मिलेगा और टैक्स सेविंग्स ये हो जाएगी, तो उस हिसाब से हमारा टोटल कितना मिलेगा? इसको सर नेट कंसिडरेशन लिख सकते हैं कि यस, नेट कंसिडरेशन भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
अब की बार मैं वन प्लस टू कर देता हूँ तो ये आ गया पाँच और दो seven two five zero, seven two five zero सही है, सेवन टू फाइव जीरो सही है, बिल्कुल सही है, सेवन टू फाइव जीरो। तो एक तो हमारा वर्किंग नोट तो हो गया ये वाला, सेल ऑफ ओल्ड मशीन से आएगा seven two five zero. Sir और एक वर्किंग नोट बना लेते हैं कि yes, working note number two बनेगा हमारा incremental C F A T. Five thousand और इंक्रीज इन रेवेन्यू, रेवेन्यू दस परसेंट से बढ़ जाएगा one lakh, rupees ten thousand जी। तो सर इसका नाम क्या रहेगा? इसको बोला जाता है incremental C F B T rupees fifteen thousand. इसमें से माइनस किया जाता है incremental depreciation. Sir incremental depreciation कैसे निकाला जाता है? Depreciation of new machine minus depreciation of old machine. हाँ सर ये तो हमको मालूम है। तो न्यू मशीन का डेप्रिसिएशन कितना, यहीं लिख लूं क्या, लिख लूं क्या सर, यहीं लिख लो ना, दिक्कत क्या है, चलो यहीं लिख लो।
न्यू मशीन का डेप्रिसिएशन कितना? सर न्यू मशीन का डेप्रिसिएशन, न्यू मशीन थी कितने की यार? New machine, new machine, new machine, new sir fifty thousand की मशीन है, वन थाउजेंड सेल्वेज वैल्यू है, फिफ्टी थाउजेंड की मशीन है, वन थाउजेंड सेल, और लाइफ है फाइव इयर्स। न्यू मशीन का डेप्रिसिएशन निशांत का कहना है सर नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड आएगा। देख लेते हैं, fifty thousand minus one thousand divided by five, new machine का डेप्रिसिएशन। और ओल्ड मशीन का तो यार ऑलरेडी हम लोग निकाल ही रहे हैं, और ओल्ड मशीन का हाँ प्रीति, देवेंद्र, मानसी सभी का नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड सभी का सही है। और ओल्ड मशीन का डेप्रिसिएशन कितना था यार, कैसे निकाला था सर? टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, तो ये आ गया है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। और सर आंसर बता दो अब कितना आ रहा है। इंक्रीमेंटल चाहिए वैजंती, सभी का सही है, सभी का टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो sir nine thousand eight hundred minus two thousand five hundred, तो ये आ गया sir seventy three thousand, seventy three thousand. एक क्वेश्चन आ रहा था कि सर इससे पहले वाले क्वेश्चन में हमने इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन लिया क्यों नहीं था, आखिर वजह क्या थी? इससे पहले वाले एग्जाम्पल में मैंने, अ, आपको सी एफ ए टी निकाल कर दे दिया था, ठीक है, सी फैट निकाल कर दिया था इसी वजह से। हाँ थैंक यू निशांत। तो अब जो आएगा इसका नाम क्या रहेगा सर, इनका इसका नाम रहेगा incremental PBT, profit before tax, fifteen thousand minus seven thousand three hundred, तो ये आ गया सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। अब इसमें से क्या करेंगे, टैक्स, और टैक्स का रेट कितना दिया हुआ है, टैक्स का रेट चेक करो यार, टैक्स का रेट थर्टी परसेंट है सर, टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट। तो सर ये आ गया two three one zero, two three one zero. तो सर इसके बाद एक काम करते हैं ना यार, सी एफ बी टी है पंद्रह हज़ार, टैक्स है टू थ्री वन ज़ीरो, तो कुछ निकल जाएगा। यस सर, हम क्या निकाल सकते हैं, हम निकाल सकते हैं इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी।
इसको ले लेंगे वन, इसको ले लेंगे टू, तो fifteen thousand minus two three one zero, तो ये सर आ गया वन टू सिक्स नाइन जीरो। ठीक, मतलब सर ये आया कैसे, one minus two, one two six nine zero सभी का सही। वाह सर कितना अच्छा लग रहा है सर, ऐसे क्वेश्चन हो आना चाहिए एग्जाम में, तो मजा भी आएगा करने में। वन टू सिक्स नाइन जीरो, हाँ जी सभी का है वन टू सिक्स नाइन जीरो, सही है। अब क्या मुझे तीसरे वर्किंग नोट की ज़रूरत पड़ेगी? सर बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सिर्फ ओल्ड मशीन, जो न्यू मशीन है वो फाइव थाउजेंड की सेल होगी और जो ओल्ड मशीन है उसका सेल्वेज तो दिया ही नहीं है। हाँ उसका सेल्वेज तो नील है, उसके विषय में कुछ बताया भी नहीं गया, तो थर्ड वर्किंग नोट की हमको ज़रूरत नहीं है। एक्चुअल में ऐसा है, विश्वास नहीं होता मुझे, आ, अगर आप सोच रहे हो कि यार पेपर पता नहीं तीसरी दुनिया से आने वाला है तो बेकार की बात है। मैं क्योंकि इसमें M T P R T P कुछ लिखा नहीं है हमारे कैपिटल बजटिंग में, लेकिन आगे पोर्टफोलियो है, डेरिवेटिव है, और मैं आपको बताऊंगा कि ये देखो ये आया था दो हज़ार बाईस में, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में, ये आया है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में, और आप कहोगे सर इतना इजी आखिर कैसे आ सकता है? ऐसा भी है, आप ये ना समझो कि यार ऐसे क्वेश्चन आएंगे नहीं, आते हैं। ठीक है सर, हो गया हो गया हो गया हो गया। चलो एनपीवी निकाले, यस खत्म करते कहानी। देखोगे कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी, कैलकुलेशन ऑफ एन। चलो अब स्पीड से काम हो जाए। यस अच्छा ये बात है, मैंने बाद में लिखवा दिया था पवन, लास्ट जो क्वेश्चन एग्जाम्पल है उसमें मैंने क्वेश्चन के साथ छेड़छाड़ कर दिया था और मैंने लिखवा दिया था टू थाउजेंड। ठीक है, अच्छा वो पूछ रहे थे कि आप, मैंने लिखवाया था, क्वेश्चन में लिखा हुआ है सर। इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में अकेले अकेले करते हैं, आप अपना करो मैं अपना करता हूं, देखते हैं किसका पहले होता है। चलो सर अकेले, और सुनो शॉर्टकट मत मारना, प्रेजेंटेशन के साथ, प्रेजेंटेशन कैसा है उसके साथ।
Sorry Pawan, sorry.
अनंत, निशांत, देवेंद्र, आंसर आ रहा है फाइव नाइन सेवन नाइन भी आ रहा और फाइव नाइन सेवन वन भी आ रहा है। फैक्टर की वजह से आ सकता है four eight one zero five one two one three minus four two seven five zero. हे भगवान, मेरा तो कुछ और ही आ रहा है, मुझसे कहीं गलती हो गई है क्या? डिस्काउंटिंग रेट भी ठीक लिया है। कोई बताएगा मुझसे कहाँ गलती हुई है? सर आपने one thousand, oh sorry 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 sorry, thank you. Four eight one zero eight plus six two one, four eight seven two nine minus four two seven five zero, five nine seven N P. ठीक है, बस हो गया क्वेश्चन। हाँ मेरे मार्क्स कट जाएगी बिल्कुल सही, पर मैं सीए बन चुका हूँ। चलो बस, अच्छा क्वेश्चन था, मजा आया। नो डाउट कि आपका पहले बन गया था एक मिनट पहले, पर हाँ मुझसे गलती हो गई थी। सारे वर्किंग नोट का रेफरेंस जरूरत नहीं है, पर आदत डाल लोगे ना तो जब मैं, जैसे होता क्या है यार, देखो जनरली हम जब पेपर चेक करते हैं, मैं आपके टेस्ट पेपर भी चेक करता हूँ, तो ना यार टेस्ट पेपर में अगर मुझे ना ऐसा लिख मिलता है ना तो इतना दिल इतना अच्छा लगता है पेपर चेक करने में, ऐसा लगता है कि यार खूब आराम से बैठ के चेक करूँ और अच्छे नंबर दूँ बच्चों को, बस और कुछ नहीं है, साइकोलॉजी है। हाँ आप इसे एड कर लीजिएगा, ठीक है, बस साइकोलॉजी है। अगर आप अच्छे से पेपर बनाते हो तो, और मुझे एक बार कोशिश करवा दो कि हाँ आप मेरी आंसर शीट पढ़िए, मुझे मजबूर करवा दीजिए, अगर ऐसा होता है आप मुझे मजबूर करवा देते तो पक्का मैं आपको नंबर दूँगा।
आगे चल जाएगा। क्वेश्चन क्या खत्म हो चुका है? यस। क्या उसने बोला है कि हमको आ, रिप्लेस करना चाहिए? एडवाइस पूछा है कि नहीं पूछा है? बस इतना आखिरी क्वेश्चन। अगर एडवाइस पूछा है तो आपको एडवाइस देना पड़ेगा। क्या लिखोगे? एनपीवी पॉजिटिव है तो old machine should be replaced. पर शायद सिर्फ एनपीवी निकालने के लिए बोला है तो हम वैसे ही छोड़ देंगे क्वेश्चन, कुछ मांगा नहीं है क्वेश्चन में। चलो ठीक है, लिख देना फिर भी old machine should be replaced. ठीक है सर, और एक क्वेश्चन बनाएँगे। हाँ क्वेश्चन बनाना ऐसा छोड़ नहीं सकते हम लोग, आज बहुत काम करना है हम लोगों को। सॉल्यूशन में एडवाइस लिख दिया करो। Thank you. Solution में स-, शुभांशु एडवाइस लिख दिया करो। अ, वैसे बोला है चाहे ना, ना बोला, एडवाइस कर दिया करो कि हाँ सर ऐसा ऐसा है, हमको न्यू मशीन, अ, खरीद लेनी चाहिए, रिप्लेस करना चाहिए, अ, ओल्ड मशीन रिप्लेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। एनपीवी पॉजिटिव है, रिप्लेस कर देना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। Question number five, question number five sir ICAI का ये जो है S M A T Y K twenty three, thank you Shubhanshu, T Y K twenty three. चलो हिम्मत दिखाते हैं और करते हैं क्वेश्चन। ठीक है, टारगेट सेट करते हैं यार। सर मैक्स आठ नंबर का क्वेश्चन मान के चलो तो आठ इंटू वन पॉइंट एट, हमारे पास पंद्रह मिनट का टाइम है। क्वेश्चन पढ़ के बनाने की कोशिश करेंगे पंद्रह मिनट्स में, जितना समझ में आता है हम करते हैं कोशिश, with presentation, with presentation. A company has an old machine, old machine है और ओल्ड मशीन का बुक वैल्यू दिया है जीरो, इंपॉर्टेंट है, ओल्ड मशीन का बुक वैल्यू जीरो दिया है और उसे बेचा जा सकता है आज फिफ्टी थाउजेंड में। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई, फिफ्टी थाउजेंड में बेचा जा सकता है। The company is thinking to choose one from the following two alternative. भाई साहब इस बार ओल्ड मशीन के दो अल्टरनेटिव्स। अच्छा सर क्या क्या है बताओगे?
आप चाहो तो ओल्ड मशीन ही रहने दीजिए। सर ये तो सीए इंटर का क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन सीए इंटर के हैं, ठीक है। रिप्लेसमेंट में कुछ है ही नहीं यार, क्या नया डालेगा। ऑप्टिमल रिप्लेसमेंट साइकिल है एक जो डालने के लिए, वो भी सीए इंटर में पढ़ाया हुआ होता है। तो बोले अब ओल्ड मशीन को आप एक्स्ट्रा खर्च कर लीजिए, एडिशनल कॉस्ट कितना खर्च कर लीजिए, 10 लाख, उसको क्या कर दीजिए, अपग्रेड, अपग्रेड कर दीजिए। मतलब सर ओल्ड मशीन को बेचेंगे नहीं? नहीं, अगर आप रिपेयर अपग्रेड, अपग्रेड कर रहे हो तो ओल्ड मशीन को नहीं बेचेंगे। हालाँकि हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर तो भी है, और कितना रुपए का खर्च होने वाला है, 10 लाख रुपए का खर्च होने वाला है, 10 लैक्स अगर हम अपग्रेड करते हैं तो। सेकंड, या तो सर एक काम कीजिए ना, रिप्लेस कर दीजिए, ठीक है जी। अगर रिप्लेस कर देंगे तो सर न्यू मशीन कितने की आएगी, एक तो 20 लाख ये लगेगा, और आप बचपन से पढ़ रहे हो कि उसका इंस्टॉलेशन का खर्चा कैपिटलाइज हो जाएगा, तो टोटल मिलाकर 20 लाख फिफ्टी थाउजेंड एक्सपेंसेस हो गए कैपिटल कॉस्ट, ठीक है। लेकिन यहाँ फायदा क्या है, फायदा यह है कि ओल्ड मशीन को आप बेच दोगे, अब बेचोगे तो कितने की बिक जाएगी ओल्ड मशीन, 50,000 की। टैक्स वैक्स काटने के बाद सोचेंगे क्या करना। Both above proposal useful life कितना दिया है, 5 इयर्स, सैल्वेज कितना दिया है जी, मतलब इस प्रपोजल में जाइए चाहे इस प्रपोजल में सैल्वेज जीरो। काम की चीज क्या है, काम की चीज ये है जो मैं बताने जा रहा हूं, expected after tax profit. Sir इसको अगर मैं देखूँ तो ये है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ये सी एफ ए टी नहीं है, ये है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। पहला क्वेश्चन, अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया है, पर हमें तो यार CAPITAL BUDGETING में तो सी एफ ए टी चाहिए, अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया है तो हमको सी एफ ए टी तक पहुँचना है, क्या किया जाए कि सी एफ ए टी तक पहुँचे? बिल्कुल सही है सर, डेप्रिसिएशन को एड बैक करना पड़ेगा तो सी एफ ए टी निकल जाएगा, बिल्कुल सही है, सबका सही ही होगा सर, डेप्रिसिएशन एड बैक करना पड़ेगा। ओल्ड मशीन दिया है, ओल्ड मशीन का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया है, अगर आप ओल्ड मशीन को ही अपग्रेड करवाते हैं तो उसका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया। हाँ निशिता, सभी का सही है, सभी का सही है। ईशा कि सर हम पैट है और हमको सी फैट निकालना है तो पैट में डेप्रिसिएशन को एड बैक कर देंगे, एग्री, ठीक है।
एग्जिस्टिंग मशीन का पैट दिया है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, बता सकते हो? अगर हम जैसी मशीन है, सुनना ध्यान से, अगर हम ओल्ड मशीन ही चलने देते हैं, ओल्ड ही चलने देते हैं, ना तो हम अपग्रेड करते हैं ना तो न्यू मशीन खरीदते हैं, ओल्ड है ओल्ड को ही चलाते हैं, तो इसका पहले साल का सी फैट सी एफ ए टी कितना आएगा? जवाब चाहिए मुझे। आप ही ने बोला ना सर पैट में क्या ऐड कर देना, डेप्रिसिएशन। तो चलो ये बताओ बच्चों कि इसमें पैट है ये, इसमें हमें क्या ऐड करना है, डेप्रिसिएशन। निशांत, हाँ ये जवाब है सर। ओल्ड मशीन की तो बुक वैल्यू जीरो है ना सर? हाँ जीरो है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सबका सही है। तो सर इससे एक बात समझ में आई, no depreciation it means, it means यहां तो क्या है, यही आपका, यही आपका क्या है सर, यही हमारा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है और यही हमारा कैश फ्लो आफ्टर टैक्स है, बिल्कुल सही। क्योंकि यार बुक वैल्यू जीरो है, अगर बुक वैल्यू जीरो है तो डेप्रिसिएशन लगेगा नहीं, तो यही पैट हो गया और यही C F A T. Thank God. तो ओल्ड मशीन का हमको सी एफ ए टी नहीं निकालना, ये तो दिया है। पर सर जो मशीन अपग्रेड कर रहे हो उसका तो हमको करना पड़ेगा, हाँ, और उसमें हमको पैट दिया है तो इसमें क्या ऐड करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन एड बैक करना पड़ेगा। चलो तो अगर हम अपग्रेड कर लेते हैं तो क्या होगा, निकल जाएगा ये तो। इसमें अपग्रेडेड मशीन में अगर हम अपग्रेड करते हैं तो कोई बता सकता है क्या सी एफ ए टी कितना आएगा? सर दो लाख रुपए ऐड हो जाएगा डेप्रिसिएशन। टैक्स का रेट कितना है जी सर? फोर्टी परसेंट है। कंपनी फॉलो स्ट्रेट लाइन, और इसका भी कर लोगे आप, मुझे लगता है कि आप कर लोगे, आप कर लोगे, आप समझदार हो गए। Straight line method of depreciation use करना, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है फिफ्टीन परसेंट और फिफ्टीन परसेंट का फैक्टर दिया हुआ है, और आपको ये बताना है क्या हमें अपग्रेड करना है मशीन कि हमें न्यू मशीन खरीदना है। क्या ये क्वेश्चन आपसे हो जाएगा या मैं करवाऊं? होमवर्क चाहिए या फिर हम यहां कर ले इस क्वेश्चन। याद रखना टी वाई के ट्वेंटी थ्रू ट्वेंटी थ्री मतलब आई सी ए आई के स्टडी मैट में डाला हुआ है। आप कहोगे तो मैं यहाँ करवा देता हूँ, नहीं तो मैं आपको होमवर्क भी, जैसे आप बोल रहे हैं, होमवर्क चाहिए कि यहाँ कर ले क्वेश्चन।
बहुत सारे बच्चों का है, कुछ बच्चों का सर कर लेंगे और कुछ बच्चों का मैं करवा दे रहा हूँ। बहुत सारे बच्चे बोले सर प्लीज़ यहीं करवा दो होमवर्क। निशांत सही बोल रहा है, पर कर लेते क्योंकि बहुत सारे बच्चों की डिमांड है कि सर कर ही ले तो ज़्यादा अच्छा। कर लेते कर लेते, होमवर्क दूंगा, बहुत है मेरे पास आज होमवर्क देने के लिए, होमवर्क देंगे हम। पहले इस क्वेश्चन को कर लेते हैं, बना लेते बना लेते, टाइम जाएगा। चलो स्टार्ट करें। यस, पढ़ लिया क्वेश्चन, सब कुछ हो गया सर, बनाना स्टार्ट करते हैं। यस, स्टार्ट कैसे करें? मैं डायरेक्ट, अब थोड़ा सा सुनो, अब थोड़ा सा बहुत हो गया प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन मैं किसी और तरीके से करूंगा, हालांकि हम टेबल बना के भी कर सकते हैं, पर यार अगर हमारे पास समय कम है तो क्या दूसरा प्रेजेंटेशन भी चल सकता? हाँ, तो उसके लिए भी तो तैयार हो जाए। ठीक है सर, तो कैसे होगा प्रेजेंटेशन? मैं सीधा एनपीवी निकालूंगा। सर ऐसा पॉसिबल है? हाँ पॉसिबल, सीधा एनपीवी निकालें। ठीक है सर, तो चलो करते हैं। Option number one, upgraded machine. NPV, सीधा एनपीवी निकाल रहा। जब मैं सीएफएटी निकालूंगा ना, उसी के हिसाब से काम हो जाएगा। One two three four five, ठीक। सबसे पहले सीएफएटी, तो सबसे पहले मैं न्यू मशीन की, न्यू मशीन, क्या न्यू मशीन का हम लोगों को पैट दिया हुआ है? न्यू मशीन का मतलब अपग्रेडेड मशीन। हाँ जी।
अपग्रेड, अपग्रेड का यहाँ क्या जाएगा, पेट, अपग्रेड मशीन का पेट ले लिया। और सर पेट क्या है, five lakh fifty thousand, five lakh ninety thousand, six lakh ten thousand, six lakh fifty thousand और सेवन लाख। प्लस क्या करोगे, डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन दस लाख डिवाइडेड बाय फाइव दो लाख। तो सर यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा सी एफ ए टी, और सी एफ ए टी यहाँ कितना आएगा, seven lakh fifty thousand, seven lakh ninety thousand, eight lakh ten thousand, eight lakh fifty thousand और नाइन लाख। इसमें से माइनस करेंगे C F A T of old machine five lakh, five lakh forty thousand, five lakh eighty thousand, six lakh twenty thousand, six lakh sixty thousand. तो सर ये जो आया इसका नाम क्या रहा, इसका नाम है इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी। और इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी कितना आ रहा है, seven lakh fifty thousand minus five lakh, two lakh fifty thousand.
Seven lakh ninety thousand minus five lakh forty thousand, two lakh fifty thousand, eight lakh ten thousand minus five lakh eight thousand, two lakh thirty thousand, eight lakh fifty thousand minus six lakh twenty thousand, lakh thirty thousand, nine lakh minus six lakh thousand, lakh forty thousand. और सर इंटू कर देंगे प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से। वैसे इसको उठाकर हम वहाँ ले जा रहे थे मेन टेबल में, अभी हम यहीं कर देते, दो दो मशीन है यार, अब इतना थोड़ी ना हमारे पास है। अगर ये एक ही मशीन होती तो इसको प्यार से उठाता, उस टेबल में लिखता 1 2 3 4 5। अभी क्या दो दो मशीन है यार, इतना टाइम नहीं है हमारे पास। फैक्टर लिख लेते हैं, point eight seven zero, point seven five six, point six five eight, point five seven two और पॉइंट फोर नाइन सेवन। अब सुनो मेरी बात को, अब इसके बाद इसको यहाँ लिखना नहीं है आपको। आप ये सोच रहे हो यार हर एक काम फिर ये प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, कुछ नहीं, इसको ऐसे बंद कर दीजिए। ऐसा करोगे आगे एक आप टॉपिक आएगा बिजनेस वैल्यूएशन, हम ऐसे ही करते हैं, हमारे पास इतना नहीं है कि इसको भी अलग से लिखे, इसको अलग से लिखे, इसको अलग से लिखे और फिर लिख कर टोटल करें, ऐसा नहीं करेंगे। इतना करके मैंने क्लोज कर दिया, ठीक है सर। इसके बाद मैं क्या करूंगा मालूम है, इसके बाद मैं यहाँ लिखूंगा P V C I, present value of cash inflow. M plus में डालते ही करती है two lakh fifty thousand into point eight seven M plus lakh fifty thousand into point seven five six M, eight zero eight six eight zero. एक बार फाइनल करना है, एट जीरो एट सिक्स एट। एक बार प्लीज़ मुझे कंफर्म करिए आपका भी आंसर मेरे आंसर से मैच हो रहा है ना? हाँ, प्रशांत, अनंत, मेरे ख्याल से फिर तो मैं सही हूँ। और यही माइनस कर देंगे present value of cash outflow. Upgrade करने में हमारा जा कितना रहा सर? 10 लाख। एनपीवी आ गया।
One nine one three two zero, one nine one three two zero. <clears throat> Preeti, Vaijanti, सबका आंसर आ रहा है one nine one three two zero. Sir ICAI इसको भी तो हम ऐसे कर सकते थे ना कि और एक टेबल बनाते जो हम बना रहे हैं, कौन सा वाला, ऐसा वाला टेबल, और यहाँ और एक कॉलम ऐड कर देते, यहाँ मशीन ए हो जाता, मशीन बी हो जाता, कर सकते हैं। ऐसा किया है आईसीएआई ने, अगर आप देखोगे तो। पर ठीक है, क्योंकि दो मशीन है हमारे पास, टाइम कम है, और आगे हम इस तरह से भी करेंगे, एक बिजनेस वैल्यूएशन टॉपिक आएगा, तो मैं कहता हूं कि ऐसे भी कर सकते हो, कोई गुनाह नहीं है, इस पे आपको नंबर मिलेगा, इस पे भी मिलेगा नंबर, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पर अगर सिंगल मशीन होती ना तो मैं ऐसे नहीं करता, मैं उसको प्रॉपर टेबल में कर देता, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। ये कौ-, ये क्या किया आपने सर, अगर हम अपग्रेड कर दे तो क्या होगा? अब सवाल है कि अगर हम न्यू मशीन खरीदे तो क्या होगा? तो फिर से काम करें, अब किसका करेंगे, न्यू मशीन, न्यू मशीन इसमें क्या करेंगे, जैसे यहाँ कर, करते यहाँ न्यू मशीन होता, पैट होता, प्लस होता डेप्रिसिएशन, तो आ जाएगा C F A T minus C F A T of old. Speed से काम होना चाहिए तब मजा आएगा, स्पीड। चलो देखिए किसकी ज्यादा स्पीड है। न्यू मशीन।
क्वेश्चन नंबर कौन सा है? फाइव। अच्छा शुरू का क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर पेट छः लाख छः लाख चालीस six lakh ninety thousand seven lakh forty thousand और आठ लाख। दस। डेप्रिसिएशन भर सोच समझ के करना। बीस lakh twenty lakh fifty thousand divided by five. हाँ four lakh ten thousand. Thank you Kishan साथ देने के लिए।
प्रशांत का आंसर आ चुका है और मैं अभी बहुत पीछे चल रहा हूँ प्रशांत आपसे। अनंत का भी आंसर आ गया है, प्रशांत का भी, पर आप दोनों के, अच्छा पीवीसीआई, आप दोनों के आंसर में देख लीजिए एक बार वेरिएशन आ रहा है थोड़ा सा। निशिता, अनंत, दो लोगों के आंसर मैच हो रहा है पीवीसीआई में, मतलब वही होगा फिर तो, विश्वास पर लिखना चाहिए। तो पीवीसीआई, ईशा, वैजंती, प्रीति, सबका सही है, सबका one seven four seven nine three zero. और सबका तो एनपीवी भी निकल गया, वो भी नेगेटिव। भाई ओल्ड मशीन को भेज देना शुभ, है ना, one seven four seven nine three zero, ठीक है। किशन, नीरजा, सबका सही है, one seven four, one seven four seven nine three zero, one seven four seven nine three zero. Shubhanshu का भी नेगेटिव, नेगेटिव एनपीवी सीरियसली आ रहा है, देख लेते हैं। माइनस पीवीसीओ, अब पीवीसीओ में खेल है टैक्स वैक्स का, है ना। ईशा three zero two zero seven zero, देखते हैं देखते हैं। अब मैं कहता हूँ यार पीवीसीओ निकलेगा कैसे? Sir sale of old machine, ओल्ड मशीन को बेचोगे ना सर? हाँ। तो ओल्ड मशीन को कितने का बेचोगे सर? ओल्ड मशीन को हम बेचेंगे, बेचेंगे, बेचेगा सेल्स कंसिडरेशन 272070। देख लेते हैं निशिता, ओल्ड मशीन को कितने का बेच रहा है पहले ये तो बता दो। 50,000 का है ना, और उसका तो बुक वैल्यू जीरो था, पूरा कैपिटल गेन हो गया 50,000। और टैक्स का रेट है 40%। हाँ 40% है, तो 50,000 इंटू 40% 20,000, तो नेट कितना आ गया सर? 30,000। तो सर इसका मतलब ये हुआ कि टोटल बीस लाख पचास, ट्वेंटी लाख फिफ्टी थाउजेंड लग रहा है, उसमें से 30,000 हमको मिल जाएगा। यस, तो टोटल हमारी जेब से जा रहा है twenty lakh twenty thousand minus seven one seven four seven nine three zero. तो एनपीवी आ गया है 272070, और ये भी एनपीवी क्या है, ठीक है, 272070 अनंत का आंसर आया था एनपीवी, बिल्कुल सही है, 272070। हाँ जी, नोट कर लिया सब लोगों ने? मेरे ख्याल से कुछ था नहीं।
हाँ अच्छा है, एडवाइस चाहिए। एडवाइस क्या, अपग्रेड करोगे तो भी बर्बाद हो और न्यू मशीन खरीदोगे तो और बर्बाद हो। जैसी जिंदगी चल रही है वैसे चलने दीजिए। मतलब since NPV is negative, sir terminal value को कंसीडर नहीं किया है क्या? टर्मिनल वैल्यू कुछ दिया हुआ है क्या? सवाल बस इतना है। It means अगर मैं न्यू मशीन खरीदता हूँ, एक बार देख लूँ क्या न्यू मशीन का कुछ दिया क्या? न्यू मशीन का सर्विस दिया है कि जरा बताना। बोथ प्रपोजल की पाँच साल है लाइफ और सेल्वेज है जीरो, जीरो टर्मिनल वैल्यू है, ठीक है। पवन का कहना है कि सर ये बताना है इसमें कि दोनों में से कौन सा अल्टरनेटिव, अ, पवन ये थ्री अल्टरनेटिव ऐसा कुछ दिया हुआ है, कहीं भी ऐसा लिखा नहीं है कि दोनों में से कौन सा अल्टरनेटिव अच्छा। उसने बस ये बतला कि एक्सपेक्ट द कंपनी फॉर और तो कुछ बोला नहीं है। You are required to advise the company as to which alternative is to be, which का मतलब यहाँ अल्टरनेटिव दो नहीं है, अगर देखा जाए तो अल्टरनेटिव तीन है, ठीक है। अल्टरनेटिव की बात कर रहे हैं तो अल्टरनेटिव आपको दो लग रहा है, अगर मैं देखूँ तो मुझे तो तीन अल्टरनेटिव लग रहा है, और यहाँ लिखा भी है शब्द थ्री अल्टरनेटिव्स। वैसे तो सुनो बेकार की बात है, सबसे बड़ी बात है कि दोनों में नेगेटिव आ रहा है, जैसा चलने था वैसा चलने दीजिए। आप बिल्कुल लॉ की लैंग्वेज में जा रहे हो, मैं उस लैंग्वेज में नहीं जा रहा हूँ। Since NPV is negative in both option, old machine without upgradation is better.
हाँ सो लास्ट टाइम के सर जो लास्ट में रिवीजन करना वो आप एक बार बताओगे, वो हम आपस में मिलकर डिसाइड करेंगे। यार क्लास का, लाइव क्लासेस का फायदा क्या जब मैं अकेला अकेला बता दूँ। मैं खुद कहूँगा कि यार ये क्वेश्चन में ये वाला कॉन्सेप्ट है, आप भी बताओगे। मैं जैसे ही हमारा क्लास ओवर होगा ना CAPITAL BUDGETING का, सैटरडे फाइनल है, सैटरडे तो फाइनल है, कुछ भी हो जाए सैटरडे हम खत्म कर रहे हैं CAPITAL BUDGETING। और जैसे ही CAPITAL BUDGETING खत्म होगा ना, आज ज्यादा नहीं खींचूँगा, आज तो हमारा 9 बजे तक क्लास ओवर कर लेंगे हम, कोई दिक्कत नहीं। पर मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ, जैसे ही हमारा सैटरडे को CAPITAL BUDGETING खत्म होगा, मैं और आप लोग हम दोनों मिलकर डिसाइड करेंगे कि यार कौन सा क्वेश्चन रखना है, कौन सा क्वेश्चन नहीं रखना। मजा आएगा, तभी तो लाइव का मजा है यार। अच्छा, मैं दो क्वेश्चन ना होमवर्क देने जा रहा हूँ, होमवर्क नहीं, एक क्वेश्चन कर रहा है, एक क्वेश्चन होमवर्क देना है। अभी भी हमारे पास है 10 मिनट, और उसमें बहुत सारे बच्चों का ये कॉन्सेप्ट था कि इक्विवेलेंट एनपीवी, ये क्या लॉजिक है, क्या कॉन्सेप्ट है सर, डिवाइड कर देते हो दैट्स इट, वो भी समझाना था। तो वो एक क्वेश्चन के साथ साथ हो जाएगा, वो क्वेश्चन हम कर रहे हैं। तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर 7 पर। क्वेश्चन नंबर 7 CA इंटर का फेमस क्वेश्चन, CA इंटर का फेवरेट क्वेश्चन। पता नहीं है कि आपके बुक में, स्टडी मैट में, न्यू स्टडी मैट में होगा कि नहीं होगा, पर इस क्वेश्चन से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और स्पेशली क्या सीखने को मिलेगा, इक्विवेलेंट एनुअल एनपीवी। और इतनी स्पीड से क्वेश्चन होगा ये कि 5 मिनट में, अच्छा है क्या, ये लो पी वाई के 24। ये भी मुझे ऐसा लगता है कि आईसीएआई पागल हो गया है। हाँ मुकुंद, 2.5 घंटे की क्लास रखना है, बस वो क्या आज मैं थोड़ा सा बाहर था, थका हुआ हूँ, इसलिए 2 घंटे में आज ख़त्म करेंगे। अ, पर मैं सैटरडे, अब कल परसों ऐसा कुछ करके सैटरडे तक हम ख़त्म कर देंगे। 2.5 घंटे की रखूँगा, थोड़ा सा मैं यहाँ अभी दूसरी क्लासेस में बिजी हूँ, जल्दी ही फ्री होने वाला हूँ, 1-2 दिन में ही फ्री हो जाऊँ। चलो जी, चलो क्वेश्चन बनाए क्या, एक बार इसको ख़त्म करते हैं, फिर मैं आपसे बातें करूँगा। हाँ पार्टी भी दूँगा पक्का, ठीक है सर। इसको बना रहा है, इसमें मुझे इक्विवेलेंट एनपीवी समझाना है, बच्चों के डाउट्स आ रहे हैं, मैं अलग से नहीं समझा पा रहा हूँ, वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ, तो यही मैं डिस्कस कर, छोटी सी तो बात है।
और वैसे भी हमारे, अ, स्टडी मैट का क्वेश्चन है, बनाने में क्या जा रहा है। तो बोले कंपनी एक्स है, नहीं कंपनी एक्स को भाई मशीन ए इस और मशीन बी दोनों में से कोई एक मशीन चुना, मशीन ए मशीन बी, दोनों ही मशीन जो है वो डिफरेंट तरीके से डिजाइन की गई है, पर आइडेंटिकल कैपेसिटी है और सेम काम करती है, ठीक है। मशीन ए का कॉस्ट है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, पैसा जाएगा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, और कितने साल चलेगी? तीन साल। वन लाख फिफ्टी थाउजेंड जाएगा, तीन साल चलेगी, पर उसका जो रनिंग कॉस्ट कितना आ रहा है फोर्टी थाउजेंड। मैंने एक एग्जांपल दिया था, एसी खरीदना है सर, एसी थोड़ा सा महँगा है, पर एसी चलाने का खर्चा फोर्टी थाउजेंड पर ईयर आएगा। उसकी अपेक्षा सर थोड़ा इकोनॉमिक, थोड़ा सस्ता वाला एयर कंडीशनर खरीद लेना था, एक लाख रुपए ही लगेगा, एक लाख रुपए ही लगेगा, पर उसका electricity expenses sixty thousand per year आएगा, और वो चलेगी क्योंकि सस्ती है तो दो ही साल चलेगी। याद रखना सर, लाइफ तीन साल है और यहाँ लाइफ है दो साल। मतलब सर पैसा present value of cash outflow के बेसिस पे डिसीजन होगा, यस। और these are real cash flow, बोले इन्फ्लेशन का कोई चक्कर नहीं है। वाओ, पहली बार इन्फ्लेशन का कोई चक्कर नहीं है, रियल कैश फ्लो बता रहा है ये भगवान। और यहाँ भी बताया है कि जो है कांस्टेंट परचेसिंग पावर मान के चल रहा, मतलब इन्फ्लेशन नहीं है। जितने छोड़ो ना सर, इसको क्या समझा रहे हैं तो हमको मालूम है। Ignore tax, opportunity cost of capital है टेन परसेंट, बताइए कौन सा अच्छा है। इक्विवेलेंट एनुअल पीवीसीओ के बेसिस पे काम होगा, यस। स्पीड से चाहिए मुझे, जल्दी से आंसर चाहिए, जल्दी से। सर मशीन ए, तो बात करते हैं पीवीसीओ। बोलो मशीन में कितना पैसा लग रहा है? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, तीन साल, फैक्टर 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 दस percent, one divide one point one zero, एक दो तीन, नहीं यहाँ तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड ही आएगा यार, one lakh fifty thousand plus.
One lakh fifty thousand plus forty thousand into two point four eight seven. हाँ रनिंग में प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर करना था, मुझसे गलती हो गई थी। अंश आंसर आपका आंसर आ रहा है, लिख लूँ क्या यहाँ? Two nine double four seven four. ये क्या आ रहा है हमारा सर? ये पीवीसीओ आ रहा है, ठीक है। अब इसको क्या करना है हमको, क्योंकि लाइफ एक जगह दो साल है, एक जगह तीन साल है, तो सर हमें क्या करना पड़ेगा, हमें निकालना पड़ेगा इक्विवेलेंट एनुअल पीवीसी, और वो कैसे निकालेंगे, PVCO divided by present value annuity factor, two nine four four seven four divided by factor कितना आ जाएगा, फैक्टर आ जाएगा sir two point four eight seven. Answer equivalent. अच्छा ये गलत है क्या? Forty thousand into two point point four eight seven plus one lakh fifty thousand, two four nine four eight zero, two four nine four eight zero. अच्छा ठीक, मेरा सही है ना यार, two four nine four eight zero. हाँ सर सही है आपका, divided two point four eight seven. तो सर ये आ गया one double zero three one four one. ठीक है निशिता, अमित, अमित, और मेरे ख्याल से मशीन बी का भी आप मुझे जल्दी से बता दो, अगर मैं मशीन बी सॉल्व ना करूँ तो भी चल जाएगा ना? Yes sir, machine B.
Two zero four one double zero one double one seven six two zero four one double zero divided by one point seven three five. हाँ मेरा तो आंसर यार वन वन सेवन, वही तो शुभ, मुझे वही तो लग रहा है कि मुझसे कहाँ गलती हो रही है। One one seven six three seven, उस हिसाब से क्या बेटर है, मशीन बी इज बेटर। अच्छा आप लोगों ने seven point one point seven three six लिया है, ठीक है भाई, ठीक है, चल जाएगा। टाइम पास था, आप भी जानते हो। हाँ लेकिन अब, अब सुनना, ओ सॉरी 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 सॉरी, हमें तो कैश आउटफ्लो के बेसिस पे डिसीजन देना है। यस, तो सर ये अच्छा है, present value of cash outflow जो भी लोअर होगा उसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। और प्रेजेंट वैल्यू भी कौन सा, equivalent present value of cash outflow. ठीक है, गलती हो गई थी मशीन ए, क्योंकि हमको कैश आउटफ्लो कम होना चाहिए ना यार, और कैश आउटफ्लो तो इसमें कम है, तो ये मशीन अच्छी है। बस पाँच मिनट में क्लास ओवर कर रहा हूँ। अब समझने की कोशिश, एक छोटा सा पॉइंट है बस, वही समझने की कोशिश करो, पाँच मिनट में क्लास ओवर हो जाए। लिख लिया होगा मुझे पूरी उम्मीद है। अब सुनो, सुना ध्यान से, इसको लिखना नहीं है, लिखने की जरूरत भी नहीं है, बस एक बार कॉन्सेप्ट है तो बस कैलकुलेटर चलाकर बता देना, बात खत्म।
आज प्रोजेक्ट में एक लाख रुपए लगाया, जरूरत नहीं है लिखने की, ये आता है, बस मुझे थोड़ा सा आपको हेल्प चाहिए, आपकी हेल्प चाहिए। एक लाख रुपए लगाया प्रोजेक्ट में, ठीक है सर। और मैं बोल रहा हूं कि यार पहले साल आएगा फिफ्टी थाउजेंड, सेकेंड ईयर में आएगा फोर्टी थाउजेंड और थर्ड ईयर में आएगा सिक्सटी थाउजेंड। तीन ही साल का प्रोजेक्ट। हाँ पवन, मैं बस उसी पे आ रहा हूँ, आप ही के लिए बात हो रही, मैं उसी पे आ रहा हूँ, बस एक बार समझ लीजिए। मैं कह रहा हूँ कि वन लाख लगाया मैंने, फर्स्ट ईयर में आएगा फिफ्टी थाउजेंड, सेकेंड ईयर में आएगा फोर्टी थाउजेंड और थर्ड ईयर में आएगा सिक्सटी थाउजेंड। और डिस्काउंटिंग रेट है, डिस्काउंटिंग रेट है टेन परसेंट। तो क्या कोई मुझे एनपीवी बता सकता है? क्या कोई मुझे एनपीवी, बच्चों वाला काम है, एनपीवी निकाल कर बता सकता है क्या? लिखना नहीं था, सिर्फ कैलकुलेटर चलाना था। जल्दी से चाहिए मुझे एनपीवी। निशांत का आंसर आ भी गया और सर एनपीवी आ गया हमारा two three five nine one, two three five nine one. Anant का भी सही है, सभी का आंसर सही है और इसमें ज्यादा दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए। वैजंती सही है, two three five nine one. अब मुद्दे की बात है, अब समझने की कोशिश करना मैं क्या बोलना चाहता हूं। मैंने कहा यार इस प्रोजेक्ट में लगाने से जितना भी पैसा मैं लगा रहा हूं वो इंपॉर्टेंट नहीं है, पर मैं इतना जानता हूं कि मुझे आप मान से एक मिनट के लिए हम फैक्टर इग्नोर कर रहे हैं, हम डिवाइड वाले तरीके से कर रहे हैं, two three five nine one आ रहा है, ठीक है सर। अब मैं आपसे कह रहा हूं कि मुझे मजा आ गया, मैंने कहा यार इस प्रोजेक्ट में पैसा लगा दूंगा तो मैं कमाऊंगा, जो भी कमाऊंगा उन सब की प्रेजेंट वैल्यू आ रही two three five nine one, ठीक है। अब, अब आखिरी बात सुनना, दो मिनट में क्लास ओवर है। एक दोस्त आया, बोलता है सुनो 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 सुनो। मैंने कहा हाँ बोलो। बोले इस प्रोजेक्ट में मत लगाओ, इसकी जगह आपको कितना फायदा हो रहा है? मैंने कहा two three five nine one total मिलाकर। बोले एक काम करते हैं, मैं आपको हर साल, हर साल first year, second year, third year में अगर मैं आपको नाइन थाउजेंड नाइन थाउज़ेंड और नाइन थाउज़ेंड, हर साल nine thousand nine thousand nine thousand दूँ, तो आप इसको क्या भूल सकते हो? मैं आपको तो नौ नौ नौ, सर बहुत ज्यादा नहीं हो गया? चलो ज्यादा हो गया। क्या इसकी जगह, इसकी जगह आप मुझसे ये लेने को तैयार हो? एग्री करो, क्या आप तैयार हो जाओगे? रेट कितना है सर? रेट तो वही है टेन परसेंट, बस मैं आपसे बोल रहा हूं क्या आप तैयार हो जाओगे? या तो टू थ्री फाइव नाइन इधर से ले लूं, या तो आज ही, ये आज की वैल्यू आज की, या तो फर्स्ट ईयर में नाइन थाउजेंड, सेकेंड ईयर में नाइन, सामने वाला देने को तैयार है, क्या मैं तैयार हो जाऊंगा? बस इतना जवाब दे दीजिए। दो ऑप्शन है आपके पास, या तो टू थ्री फाइव नाइन इधर का प्रेजेंट वैल्यू ले लीजिए, या तो यहाँ nine thousand nine thousand nine thousand मिल रहा है। ओहो, आंसर नो आ गया यार, बताओ कैसी बात कर रहे हो यार। यहाँ तो मुझे, यहाँ तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड है, और अगर मैं ऐसे करूं नौ हजार प्लस नौ हजार प्लस नौ हजार, तो ये तो टोटल मिलाकर ट्वेंटी सेवन थाउजेंड हो रहा है। कैसी बात कर रहे हो? ईशा का कहना सर नेगेटिव एनपी, हे भगवान कैसे नेगेटिव निकाल लिया। हाँ, तो हम तैयार नहीं होगे, हम तैयार नहीं होगे, क्योंकि पता नहीं आपने क्या किया, पर हम तैयार नहीं होगे। सर प्रेजेंट वैल्यू, अब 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 सुनना, अब सुनना ध्यान से, सुनोगे बच्चे, सुनोगे, बस आखिरी बात है। हाँ, मैं कह रहा हूं, वो दोस्त कह रहा है नहीं, मैंने कहा मैं तो तैयार नहीं हो रहा हूं, ये भी हैंग हो गया। अब सुनो, अब दोस्त कह रहा क्यों तैयार नहीं हो रहा है? मैंने कहा नहीं यार मैं तैयार नहीं होऊंगा। तो बोले अच्छा ठीक है भैया, आप ही बता दो कितना चाहते हो, कम से कम कितना चाहते हो। मैंने, मैं अब सोच रहा हूँ, मैंने कहा यार कम से कम मुझे पहले साल एक्स चाहिए, दूसरे साल एक्स चाहिए, इक्वल चाहिए, इक्वल बोले इक्वल ही दूंगा, जो भी दूंगा इक्वल ही दूंगा। मैंने कहा मैं इक्वल में तैयार हो जाऊंगा। बोले पह-, मैं, मैं सोच रहा हूँ यार पहले साल एक्स मिलेगा, दूसरे साल भी एक्स, मैं इक्वल निकालने की कोशिश कर रहा हूँ कि यार कितना इक्वल इक्वल मुझे मिले कि यह जाए। हाँ, पहले साल के एक्स को मल्टीप्लाई किससे करूंगा, नाइन जीरो नाइन, दस परसेंट का रेट, और दूसरे साल वाले को किससे करूंगा पॉइंट एट टू सिक्स, और तीसरे साल वाले को किससे करूंगा पॉइंट सेवन फाइव वन, और ये सब मिलाकर ये हो जाना चाहिए टू थ्री फाइव नाइन वन। हाँ, तो क्या किया जाए? तो सर मैं ये कर रहा हूँ टू थ्री फाइव नाइन वन मुझे मिलना चाहिए। सबका आंसर आ गया नाइन फोर एट सिक्स, और मैं कर क्या रहा हूं x into point nine zero nine plus x into point eight two six.
plus x into point seven five one. X का वैल्यू निकाल रहा हूँ और आप भी जानते हो कि two three five nine one सब एक्स है तो सबको जोड़ लेंगे, एक्स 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 तो कॉमन है, तो सर ऐसा कर सकते हैं ना, point nine zero nine plus point eight two six plus point seven five one, तो सर टोटल मिलाकर आ गया two point four eight six x, तो एक्स का वैल्यू निकल गया। हाँ सर, और एक्स का वैल्यू क्या निकला, two three five nine one divided by two point four eight six, this is equivalent annual NPV, और कुछ नहीं है। यही तो करते हो आप लोग, इसी को नाम देते हो कि हर साल का इक्वल अमाउंट कितना आएगा, हर साल का इक्वल अमाउंट कितना आए कि यही बन जाए, वही करते हो आप। अच्छा सर, हाँ, और भी मैं बहुत सारी बातें कर सकता हूँ पर मैं इस पे करना नहीं चाहता क्योंकि यार हमारा सीए इंटर का थोड़ा मतलब किया हुआ है ये। इट मीन्स हमने क्या किया है, हमने एनपीवी डिवाइडेड बाय ये किया और इसी को हमने नाम दे दिया 9486, इसी को हमने नाम दे दिया इक्विवेलेंट एनुअल एनपीवी। तो इक्विवेलेंट एनुअल एनपीवी क्या है सर? कुछ नहीं है, जो हमारा एनपीवी है ना, मान लो वो तीन साल का, तो हर साल का कितना, बस ये निकालने की कोशिश करो। कॉन्सेप्ट ये है, बाकी और भी चर्चा करेंगे कल क्योंकि अच्छे क्वेश्चन रहेंगे। ये वाला क्वेश्चन होमवर्क है आपके लिए, क्वेश्चन नंबर थ्री होमवर्क है, होमवर्क होमवर्क है क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है सर। इसका अनइक्वल लाइफ से क्या रिलेशन हो सकता है? रोहन मैं कल डिस्कस कर लेता हूँ। अनइक्वल लाइफ का मतलब यार आप कंपैरिजन नहीं कर पाओगे दस साल का और अभी का, तो मैं रोहन कल डिस्कस करूँगा इस बात पे कि अनइक्वल लाइफ में क्यों यूज हो रहा है सर, ये बात सही है, इस मैटर पे मैं कल बात करूँगा, ठीक है, मैं आती ही इस मैटर पे बात करूँ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री होमवर्क है आपके लिए। हाँ जी अंश, बिल्कुल, अब संडे तक नहीं जाएगा, मेरी कोशिश है सैटरडे, संडे को तो पार्टी देनी है यार आपको, आप कहाँ बात कर रहे हो। अच्छा सुनो सुनो सुनो, अभी से मैं बोल रहा हूँ जाते जाते एक बात, संडे को मैं क्लास नहीं लूँगा आपकी, आपकी भी लाइफ है यार, आप भी समझ रहे हो, संडे ही तो मिलता है एक, संडे को बस टेस्ट होगा आपका, तीन घंटे का रहेगा टेस्ट। कल मिलता है, good night, bye bye. CAPITAL BUDGETING का टेस्ट होगा।